Hello friends, I am Anil Aitan. आपके अपने यूट्यूब चैनल Anil Aitan में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप Exercise 4.2 के प्रश्नों को समझेंगे। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित विकल्पों में कौन सा विकल्प सत्य है और क्यों? किसके लिए? Y is equal to three x plus five. ये y is equal to three x plus five जो है दो चर वाला एक हमारे पास रैखिक समीकरण है। हमें बताना है कि इसका एक अद्वितीय हल है, केवल दो हल हैं या अपरिमित रूप से अनेक हल हैं। इन तीनों विकल्पों में से कौन सा सत्य है और वो क्यों सत्य है? तो हम y is equal to three x plus five, इसको हम समीकरण एक ले लेते हैं क्योंकि एक है। यह दो चर वाला एक रैखिक समीकरण है, इसमें दो चर हैं और यह एक रैखिक समीकरण है। तो इस प्रकार x बराबर एक समीकरण, समीकरण एक में, समीकरण, समीकरण एक में, एक में x बराबर एक रखने पर हम x का मान एक रखते हैं तो y का मान देखते हैं क्या आता है। तो y is equal to आ गया three into one plus five is equal to eight. तो यदि x का मान एक है तो y का मान एट है। अब और रख के देखते हैं, समीकरण एक में x बराबर दो रखने पर दो रखते हैं तो क्या मिलेगा? तो y is equal to क्या आएगा, three into two plus five, क्या हो गया हमारे पास, six plus five is equal to कितना आ गया, इलेवन आ गया। तो पहला हल तो है ही नहीं, क्योंकि पहला हल क्या कहता, पहला ऑप्शन क्या कहता है, एक अद्वितीय हल है। अद्वितीय हल में तो एक ही होना चाहिए, तो लेकिन इसके क्या आ गए, x का जैसे जैसे हम मान रख रहे हैं वैसे वैसे y के मान हमारे को प्राप्त हो रहे हैं। तो x का जो प्रत्येक मान है वो y का एक संगत हल प्राप्त हो रहा है। तो इसका मतलब ये पहला तो ऑप्शन नहीं है हमारे पास। अब और रख के देखते हैं, समीकरण, समीकरण एक में x बराबर थ्री रखने पर x की वैल्यू थ्री रखते हैं तो y is equal to हमारे पास क्या आएगा, थ्री इंटू एक्स की जगह हम थ्री पुट कर देंगे तो हमारे पास क्या आएगा, nine plus five is equal to कितना हो गया, फोर्टीन। तो ये क्या हो गया, ये एक हल है, ये दूसरा हल है और ये तीसरा हल है। तो केवल दो हल हैं, यह ऑप्शन भी सत्य नहीं है। तो इस प्रकार क्या होगा, जैसे हम x के मान रखते जाएंगे वैसे वैसे हम y के मान प्राप्त करते जाएंगे। तो इस प्रकार क्या है, जैसे हमने दो चर वाले रैखिक समीकरण जो है अध्याय तीन में भी इसका ग्राफ बना के देखा था, और जो रैखिक समीकरण होता है उसके अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। क्या होते हैं? अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। हम कहेंगे एक, एक दो चर वाले, वाले रैखिक समीकरण, समीकरण के अपरिमित रूप से, अपरिमित रूप से अनेक हल हैं, अनेक हल हैं। तो अगर अनेक हल हैं तो हम, हमारे पास कौन सा ऑप्शन ठीक होगा? तीसरा आता है, आता है विकल्प, विकल्प जो थर्ड है वो सही है, विकल्प सही है या सत्य है, सही है या आप सत्य है, ऐसे कह सकते हैं। क्योंकि एक क्वेश्चन नंबर दो के हल ज्ञात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में क्या दिया गया है? निम्नलिखित समीकरणों में से प्रत्येक समीकरण के चार हल लिखिए। हमारे पास तीन समीकरण दे रखे हैं, हमने प्रत्येक के चार हल लिखने हैं। तो हम पहला समीकरण लेते हैं, दो x plus y is equal to सात, ये दिया गया है। तो इसमें हम किस प्रकार इसको ऐसे लिख सकते हैं, y is equal to seven minus two x, हम टू एक्स को उधर ले जाते हैं। तो अब ये यदि हमारे पास समीकरण एक है तो इसमें x का मान रखेंगे और y का मान आता रहेगा। तो जब x बराबर जीरो है, x बराबर क्या है, जीरो है, तो y बराबर क्या हो जाएगा, सात माइनस दो इंटू जीरो, तो दो इंटू जीरो जीरो हो गया, सात माइनस जीरो क्या आएगा, y का मान सात आएगा। तो जब x बराबर एक है तो y बराबर क्या आएगा, सात माइनस दो, जहाँ पे x है वहाँ पे एक रख देंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, सात माइनस दो बराबर क्या आ जाएगा, पाँच, तो y का मान पाँच आ जाएगा। तो जब हमारे पास x बराबर तीन ले लेते हैं, तो तीन ले, कुछ भी ले लीजिए, जीरो एक दो तीन माइनस में भी ले सकते हैं। तो y is equal to क्या आएगा हमारे पास, सेवन माइनस टू, एक्स की जगह हम थ्री रख देते हैं, तो हमारे पास seven minus six, three into two six हो जाएगा, तो वन आ गया। तो जब हमारे पास x बराबर चार है तो क्या हो जाएगा, Y seven, y is equal to seven minus two, x की वैल्यू हम चार पुट कर देते हैं तो हमारे पास क्या है, seven minus eight is equal to minus one आ जाएगा। तो हमारे पास चार हल हैं, कौन कौन से? अतः पहला क्या है हमारे पास, x की वैल्यू जीरो है तो y के मान सात है, जीरो सात, ये हो गया पहला। दूसरा क्या है, x बराबर वन है तो y की वैल्यू कितनी आई है, पाँच। और तीसरे में x की वैल्यू हमने तीन रखी तो y की वैल्यू हमारे पास एक आई, और हमारे पास x की वैल्यू चार है तो y का मान माइनस एक है। तो ये दिए गए समीकरण के चार हल हैं। अतः हम दूसरा पार्ट लेते हैं। दूसरे पार्ट में क्या दिया गया है, pi x plus y is equal to nine. तो y को हम इधर रखेंगे, नाइन माइनस पाई एक्स, यानी पाई एक्स एक्स वाले को उधर ले जाएंगे। इसी प्रकार यहाँ पर भी x के मान रखते जाएंगे और y के मान आते जाएंगे। तो जब हमारे पास इसको समीकरण एक मान लेते हैं, x बराबर जीरो है, क्या है x बराबर जीरो मान रखे समीकरण एक में, तो y का हमें क्या मिलेगा, nine minus pi into zero, तो नाइन माइनस जीरो क्या आ जाएगा, नाइन। तो x की वैल्यू जीरो है तो y की वैल्यू नौ है। और यदि या जब x बराबर एक है तो y कितना मिलेगा, नाइन माइनस पाई, x की जगह हम क्या पुट करेंगे, वन पुट करेंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, नाइन माइनस पाई। जब हम x बराबर दो रखते हैं, क्या रखते हैं, x बराबर दो रखते हैं, तो y का मान क्या मिलेगा हमारे पास, नाइन माइनस पाई, और x की जगह हमने क्या रखना है, दो, तो क्या आएगा, नाइन माइनस दो पाई आ जाएगा। जब हम x बराबर तीन रखते हैं तो y बराबर हमें क्या मिलेगा, nine minus pi into x की वैल्यू थ्री है, थ्री पुट कर देंगे तो नाइन माइनस थ्री पाई। तो ये हमारे पास चार हल आ गए। कौन कौन से आ गए जो हमारे पास है, अतः चार हल हैं, चार हल हैं, कौन कौन से हैं वो देखिए। पहला कौन सा है, x बराबर जीरो पे नौ, और x बराबर एक पे यानी वन पे नाइन माइनस टू पाई है। और जब हम x की वैल्यू हमने दो रखी, x की वैल्यू एक रखी तो नाइन माइनस पाई है, नाइन माइनस पाई है। और जब हमने x की वैल्यू दो रखी है तो हमारे पास नाइन माइनस दो पाई आया है, और और जब हमने x की वैल्यू तीन रखी है तो नाइन माइनस थ्री पाई आया है। तो ये हमने चार हल ज्ञात कर दिए, आंसर आ गया। अब हम थर्ड जो ऑप्शन दिया गया है, थर्ड जो भाग दिया गया है हमारे पास, उसके चार हल निकालते हैं। तो यहाँ पे x बराबर चार वाई है, ये हमारे पास समीकरण एक ही है, एक मान लेते हैं। यहाँ पे हमने y का मान रखना है, क्योंकि राइट हैंड साइड में y है तो y का मान रखेंगे। जब y बराबर जीरो है तो x बराबर क्या हो जाएगा, y की जगह हमने क्या रखना है, जीरो रखना है। तो चार गुना में जीरो तो क्या आ गया, जीरो। जब हम y बराबर एक रखते हैं, क्या रखते हैं मान, एक रखते हैं, तो हमारे पास x बराबर क्या आएगा, चार गुणा में एक, तो हमारे पास x का मान चार आ जाएगा। जब हम y बराबर दो रखते हैं तो x जहाँ y का है वहाँ पे हम दो पुट कर देते हैं वैल्यू, फोर इंटू टू कितना हो गया, एट। तो इसी प्रकार हम y बराबर थ्री पुट करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, देखते हैं, फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। तो ये हमने इसके चार हल निकाल दिए। तो ये चार हल हैं, अतः चार हल हैं, चार हल हैं। कौन कौन से हैं, पहला कौन सा है, ए वाई की वैल्यू जीरो तो एक्स की वैल्यू जीरो, तो यानी पहले एक्स का रखना होता है, ठीक है, एब्सिसा और ऑर्डिनेट भुज और कोटि, तो एक्स को हम भुज कहते हैं, वाई को हम कोटि कहते हैं। तो x की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू जीरो, फिर x की वैल्यू फोर, वाई की वैल्यू वन, और फिर हमारे पास x की वैल्यू कितनी है, एट, और y की वैल्यू टू, और हमारे पास है जब x की वैल्यू हमारे पास ट्वेल्व है तो y की वैल्यू थ्री है। तो ये हमने चार हल ज्ञात किए। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आपके अपने यूट्यूब चैनल Anil Aitan को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.